नमस्ते, मैं ujjwala महाराष्ट्र पूना से। ये गुड़ है और ये ख़राब हो गया है, तो अब इसका तो इस्तेमाल हम किचन में नहीं कर सकते, लेकिन हमारे Gardening में हम इस गुड़ का इस्तेमाल ज़रूर कर सकते हैं। देखिए, दस या बीस एम ग्राम तक गुड़ मैंने इस आधे लीटर पानी में अच्छे से डाइल्यूट कर लिया है। डाइल्यूट करना बहुत ज़रूरी है, ऐसे के ऐसे गुड़ हमें मिट्टी में मिक्स नहीं करना है। और डाइल्यूट करने के बाद भी आपको इस पानी को वैसे के वैसा ही अपने गार्डन की मिट्टी में यूज़ नहीं करना है, इसे हमें अच्छी तरह से डाइल्यूट कर देना है। अगर हमने ऐसे के ऐसे यूज़ किया तो हमारे पौधे की मिट्टी में चींटियाँ हो सकती है और चींटियों की वजह से हमारा पौधा ख़राब हो सकता है। तो अब इस पानी में से दस या बीस ग्राम तक ये पानी हमें लेना है, दो या तीन चम्मच हो जाएंगे, इतना ही पानी हमें लेना है। और ये ग्लास टू फिफ्टी एम एल का है, तो इसमें उतना सादा पानी मिक्स करना है हमें। तो टू फिफ्टी एम एल के लिए मैंने दो छोटे चम्मच पानी गुड़ का हो जाएगा, इतना पानी भर के उसे डाइल्यूट करके आप देख सकते हैं कितना ये आ, अच्छी तरह से डाइल्यूट हो गया है पानी में। और अब इस पानी को दस इंच के गमले के मैं इस्तेमाल करने वाली हूँ। दस इंच के गमले के लिए ये ढाई सौ एम एल पानी काफ़ी हो जाएगा और इतना पानी हमें हर एक पौधे में डाल देना है। छोटा अगर गमला हो तो आधा ही डाल देना है, बड़ा हो तो इसका उस तरह से मात्रा हमें डाल देनी है पानी की। और गुड़ के तो फ़ायदे हमारे पौधे के लिए बहुत अच्छे होते हैं, ह्यूमिक एसिड होता है इसमें, और जो भी हमने खाद दी होती है उसका सिर्फ तीस परसेंट पोर्शन ही हमारे पौधे इस्तेमाल करते हैं। तो जो बचा हुआ पोर्शन होता है उसको अच्छे से डिकम्पोस्ट करके हमारे पौधे की मिट्टी में डाइल्यूट करके हमारे पौधे के जड़ों को सक करने के लायक बनाने का काम ये गुड़ का पानी कर देता है। तो हमें गुड़ के पानी का इस्तेमाल महीने डेढ़ महीने में एक बार तो हमारे सभी तरह के पौधे में करना है, लेकिन इस तरह से गाढ़े पानी का नहीं, इसे अच्छे से सादे वाले पानी में डाइल्यूट करके कर देना है। इसका इस्तेमाल हम जब भी compost बनाते हैं उसमें भी कर सकते हैं, क्योंकि compost में जो भी बैक्टीरिया होते हैं अच्छे वाले, उनकी संख्या बढ़ाने के लिए ये इसमें जो भी सुक्रोज मौजूद होता है उसको खा के अपनी संख्या बढ़ा देते हैं और हमारे compost को बहुत जल्दी से तैयार करते हैं, क्योंकि जितनी उनकी संख्या होगी उतनी जल्दी उनका काम ख़त्म हो जाएगा और हमारा compost भी तैयार हो जाएगा।